Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्वागत है सभी लोगों का let's crack it with Abhishek Gupta के यूट्यूब चैनल पर, और हम पढ़ने जा रहे हैं twenty six of October current affairs. बहुत इंपॉर्टेंट current affairs है गाइस, आप इनको कवर कर लीजिएगा। कोई भी आपको डाउट है, फीडबैक है, सेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। गाइस बताना चाहूँगा कि FRO Mains के लिए Test Series चल रही है, तो आप FRO Mains की Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। इस पर अभी टेन परसेंट ऑफ भी चल रहा है, तो इसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। पटवारी लेखपाल एग्जाम, फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम यानी ग्रुप सी के जितने भी एग्जाम्स हैं उन सब के लिए Test Series चल रही है। और ग्रुप सी के एग्जाम की Test Series पर इस टाइम पे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पे काफ़ी ऑफर है, फोर्टी परसेंट ऑफ दिया जा रहा है, तो आप इसको जरूर से ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। आर ए आर ओ सचिवालय का फुल प्रिपरेशन ग्रुप चल रहा है, इसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप आगे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस ज्वाइन, इस ग्रुप को ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। इस ग्रुप को ज्वाइन करने पर आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी। current affairs की पीडीएफ्स को आप रेगुलर बेसिस पे ले सकते हैं और डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी कोर्सेज में एनरोल करने के लिए आप seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ रहा है कि अखिल भारतीय शिक्षा समागम होने जा रहा है बनारस में। तो एक तीन दिन का अखिल भारतीय शिक्षा सगाम, अ, सगा-, समागम हुआ था सात से नौ जुलाई दो हज़ार बाईस के बीच में काशी बनारस में, on implementation of national education policy दो हज़ार बीस। तो जो नई शिक्षा नीति आई थी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी थी दो हज़ार बीस की, उसके इम्प्लीमेंटेशन पे कि उसको किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाएगा, किस तरह से लागू किया जाएगा, उसके बेसिस के लिए, उसकी चीज़ के लिए ये कॉन्फ्रेंस की गई थी। नेक्स्ट आता है प्रोफेसर्स ऑफ प्रैक्टिस। देखिए अब जिस तरह से असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं या फिर एसोसिएट प्रोफेसर होते हैं और फिर प्रोफेसर होते हैं, एक प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस की पोस्ट भी बनाई जा रही है कॉलेजेस के अंदर। तो हायर एजुकेशन रेगुलेटर जो है, यानी कि यूजीसी जो है, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, उसने इशू किया है नई guidelines under which higher education institutes can create a new teaching position की जो हायर टीचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे कि आई आई टीज़ हैं या एम बी ए कॉलेजेस हैं, B A M A colleges हैं, तो ऐसे जो कॉलेजेस हैं वो क्या कर सकते हैं, अपने एक नई टीचिंग पोजीशन बना सकते हैं जिसको प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस कहा जाएगा, to hire experts from various sectors. तो यानी कि अलग-अलग सेक्टर्स में जो एक्सपर्ट्स हैं उनको हायर करने के लिए, in line with provision that already exist in the I I Ts. तो आई आई टीज़ के अंदर, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजीज़ के अंदर ऑलरेडी ये चीज़ें मेंशनड हैं, ऑलरेडी ये प्रैक्टिस चल रही है प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस की। तो अब जिस तरह से आई आई टीज़ के अंदर है उसी प्रकार से इसको और दूसरे संस्थानों में भी लागू करने की कवायद चल रही है। तो कौन अप्लाई कर सकता है? तो to be eligible for appointment an individual will have to be a distinguished expert, यानी कि वो बहुत ही शानदार एक्सपर्ट हो, एक काफ़ी काम उसने उस फील्ड में किया हुआ हो, तभी उस पर्सन को प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के लिए अपॉइंट किया जा सकता है। Who has made remarkable contribution in their profession and has at least 15 year of service experience. 15 साल का सर्विस एक्सपीरियंस करीब करीब होना चाहिए, तभी जाकर वो इस चीज़ में आ पाएंगे। नेक्स्ट आता है Mahatma at the United Nations. तो महात्मा गांधी 2 OCTOBER को हम देखते हैं कि उनका कि किस तरह से उनका जन्म होता है और यूनाइटेड नेशंस में उनकी एक प्रतिमा आती है। तो इंडिया का जो परमानेंट मिशन है टू यूनाइटेड नेशंस और यूनेस्को महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट जो है एजुकेशन का for peace and sustainable development, उसने एक पैनल डिस्कशन ऑर्गेनाइज किया to commemorate the international day of non violence, यानी कि 2 OCTOBER को हम इंटरनेशनल डे, एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं अहिंसा का, नॉन वायलेंस का। ये इवेंट कहाँ पे हुआ? इवेंट हुआ यूनाइटेड नेशन का जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, वहाँ पे हुआ, जहाँ पे एक लाइफ साइज होलोग्राम दिखाया गया गांधी जी का। हर साल 2007 के बाद से अगर हम देखें तो 2 OCTOBER के दिन को बर्थ एनिवर्सरी जो होती है महात्मा गांधी की, उसको हम सेलिब्रेट करते हैं किस रूप में? International day of non violence के रूप में। 1869 में इनका जन्म हुआ पोरबंदर में, गुजरात में। Gandhi pioneered the philosophy of non violence, तो अहिंसा की फिलॉसफी और अहिंसा का जो दर्शन था वो उन्होंने फॉलो किया through his political marches against the British and talks around India and the world. 15 जून 2007 को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक रिजोल्यूशन पास किया जिसमें ये कहा गया कि हम 2 OCTOBER को पूरे विश्व में international day of non violence को, अ, सेलिब्रेट करेंगे, कॉमेमोरेट करेंगे। The U N G A in its resolution said that non violence, यानी कि जो अहिंसा है, टॉलरेंस यानी कि हम जो सहिष्णुता है, जो आप टॉलरेट करते हैं चीज़ों को, फुल रिस्पेक्ट, आप पूरी की पूरी जो इज्जत दे रहे हैं, पूर्ण सम्मान कर रहे हैं, फॉर ऑल ह्यूमन राइट्स यानी कि सभी मानवाधिकारों के लिए, and fundamental freedoms for all, और जो मौलिक जो स्वतंत्रता है वो सभी को मिलेगी। डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है, डेवलपमेंट है, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, रेस्पेक्ट है for diversity, are interlinked and mutually reinforcing.
It was not the first time that a hologram of Gandhi participated in a live panel discussion. ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, ऐसा पहले भी होता रहा है, इससे पहले भी। एक OCTOBER 2019 को एक life like three D hologram जो है लीडर का, उसको अपियर किया गया था फोर्थ अहिंसा लेक्चर पे, जो कि यूनेस्को में चला पेरिस में। जो अहिंसा लेक्चर सीरीज़ है उसको 2016 में इंट्रोड्यूस किया गया था, जिससे कि लेक्चर्स दिए जा सके अहिंसा के ऊपर, public speakers on peace and non violence for the benefit of peace builders, यानी कि जो पीस बिल्डर्स हैं उनके बेनिफिट के लिए, पॉलिसी मेकर्स के लिए, यूथ के लिए, यूनेस्को के जो मेंबर स्टेट्स हैं उनके लिए और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए, यानी कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए। नेक्स्ट आता है, पीएम ने, प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च करी है पावर सेक्टर की एक रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम। तो पावर सेक्टर की एक रिवैम्प्ड नई नवेली आप कह सकते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर की स्कीम निकाली है। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर की ये फ्लैगशिप स्कीम है which is aimed at improving the operational efficiency and financial sustainability of the discom. Discom का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, जो बिजली का वितरण करती है। तो जो बिजली का वितरण करने वाली कंपनी है, पावर डिपार्टमेंट्स हैं, अब वो जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी है, यानी कि जैसे वो बिजली लेती है पहले पावर हाउस से और फिर आगे बिजली सप्लाई करती है, तो उसमें क्या होता है कि इस बीच में बिजली का लॉस होता है। एक तो बिजली का लॉस होता है ट्रांसफ़र करने में, और साथ ही साथ बिजली का लॉस होता है जो लोग बिजली की चोरी करते हैं। तो उसके वजह से जो डिस्कॉम है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं, वो घाटे में चली जाती हैं, नुकसान में चली जाती हैं, जिससे कि उनको इस चीज़ से उभारा जा सके, उसके लिए ये स्कीम लाई गई है। नेक्स्ट आता है with an outlay of over three lakh crore over a period of five years from financial year दो हज़ार इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस। इस स्कीम का एम है to provide financial assistance to discom for modernisation and strengthening of distribution infrastructure की हम जो डिस्ट्रीब्यूशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है, मूलभूत ढांचा है बिजली को वितरण करने का, उसको क्या कर सकें, उसको मॉडर्नाइज कर सकें, आधुनिकीकृत कर सकें और उसको मजबूत बना सकें। It also aims to reduce the A T N C, यानी कि एग्रीगेट टेक्निकल और कमर्शियल लॉसेज जो होते हैं पैन इंडिया लेवल के, 12 से 15% जो है उसको हम कर कम कर सकें। और जो एवरेज कॉस्ट ऑफ सप्लाई है gap to zero by twenty twenty four by improving the operational efficiency. इसकी जो सिंपल सी बात है, जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी है डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी चाहती है कि उसको वो बढ़िया बना दें, उसको वो कम कर दें। प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है 100 मेगावाट का Ramagundam floating solar project in Telangana. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप सभी को बताना चाहिए। Prelims में या कोई भी वनडे एग्जाम में सीधे सीधे सवाल पूछा जाएगा कि प्रधानमंत्री ने जो भी रामागुंडम फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट बनाया है कहाँ पे खोला है, तेलंगाना में बनाया है। और बानवे मेगावाट का कयमकुलम फ्लोटिंग पावर प्रोजेक्ट बना है, ये कहाँ बना है, कयमकुलम केरला में बना है।
और इस तरह से एक कुडनकुलम भी है जो कि न्यूक्लियर पावर प्लांट है, वो बताना है आपको कि कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे है। जो कयमकुलम फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है ये केरला में है। कुडनकुलम जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो कहाँ पे है, वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। He laid the foundation stone of 735 megawatt Nokh solar project in Rajasthan. तो 735 मेगावाट का प्रधानमंत्री ने नोख सोलर प्रोजेक्ट राजस्थान में डाला है। Green hydrogen mobile mobility project <coughs> Leh में डाला है और Kawas green hydrogen building blending natural gas project Gujarat में डाला है। यानी कि तीन चार प्रोजेक्ट्स डाले हैं, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी के सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा काम चल रहा है सरकार की तरफ से। रामागुंडम प्रोजेक्ट जो है भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर फोटोवोल्टाइक प्रोजेक्ट है, जिसमें साढ़े चार lakh made in India solar photovoltaic modules लगे हैं। और जो कयमकुलम प्रोजेक्ट है ये सेकंड लार्जेस्ट है। तो रामागुंडम सबसे बड़ा तेलंगाना वाला, कयमकुलम उससे छोटा सेकंड नंबर पे कहाँ वाला, केरला वाला, ये केरला में लगा हुआ है। 735 मेगावाट का जो सोलर पीवी प्रोजेक्ट लग रहा है नॉक में जैसलमेर में, वो भारत का largest domestic content requirement based solar project है, जहाँ पे 1000 मेगावाट पर at a single location deploying high wattage bifacial PV modules with tracker system. फिर जो ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट है लेह लद्दाख का, ये एक पायलट प्रोजेक्ट है और इसका एम है कि 5 फ्यूल सेल बसेस चलाएंगे लेह के अंदर। यानी लेह के अंदर, अ, क्योंकि वहाँ पे फ्रेजाइल वहाँ की, अ, जो इकोसिस्टम है, इकोलॉजी है, वो बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल है, बहुत ज़्यादा नाजुक है, तो वहाँ पर पेट्रोल डीजल की ना चलाकर बिजली से चलने वाली, फ्यूल सेल से चलने वाली बसेस को चलाया जाएगा। ये जो पायलट प्रोजेक्ट है would be the first deployment of fuel cell electric vehicles for public use in India. तो पहली बार ऐसा हो जा रहा है लेह लद्दाख के अंदर कि fuel cell electric vehicle public use के लिए भारत में लाया जा रहा है। पूरे भारत में इसको कहाँ पे इंप्लीमेंट किया जा रहा है पहली बार, लेह, लेह के अंदर। फिर green hydrogen blending pilot project जो है एनटीपीसी चला रहा है इसको कवास टाउनशिप में। ये भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट है जिससे कि हम नेचुरल गैस का, प्राकृतिक जो गैस है उसका यूज़ कम कर दें। तो प्रा-, प्राकृतिक गैस का यूज़ कम करके हम हाइड्रोजन पे जा रहे हैं। और उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य पावर 2047 का एक लक्ष्य बनाया है और इसको चलाया गया था 25 जुलाई से 30 जुलाई के बीच में। नेक्स्ट आता है आयुर्वेद कॉलेज के अंदर रिसर्च विंग्स बनाने की बात की जा रही है। तो भारत सरकार का कहना यह है कि उन्होंने एक कमीशन बनाया है जिसका नाम है national commission for Indian system of medicine as per the national commission for Indian system of medicine act 2020। तो मेडिसिन एक्ट लाया गया 2020 के तहत, उसके तहत ही ये कमीशन बनाया गया है। इसका काम यह है कि हमें क्वालिटी और अफोर्डेबल मेडिकल एजुकेशन देनी है, इंश्योर करना है availability of adequate and high quality medical professionals of Indian system of medicine. कि भारतीय सिस्टम जो है मेडिसिन का, यानी कि आयुर्वेद जो है वो भारत का है। देखिए सब अलग-अलग जगह के, अगर हम यूनानी सिस्टम देखें तो वो ग्रीस का है, होम्योपैथी देखें तो वो जर्मनी का है, आयुर्वेद देखें तो वो भारत का है। तो अब ये कहा जा रहा है कि भारत का जो मेडिसिनल सिस्टम है आयुर्वेद, उसमें बहुत शानदार वहाँ से डॉक्टर्स निकल के आ पाएँ, बहुत अच्छे से वहाँ से काम हो पाए, तो उसके लिए पूरा एक कमीशन बनाया गया है। नेक्स्ट आता है जी एस थ्री से सबसे पहले न्यूज़ आ रही है इन्वायरमेंट इकोलॉजी से मरीन पॉल्यूशन के ऊपर, यानी कि जो समुद्री प्रदूषण है उसके ऊपर न्यूज़ आ रही है। नेशनल सेंटर जो है फॉर कोस्टल रिसर्च, ये एक अटैच्ड ऑफिस है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस का, वो कलेक्ट कर रहा है real time information on coastal water quality. तो कोस्टल वाटर क्वालिटी यानी कि कोस्ट पे, समुद्र तट पे पानी की गुणवत्ता कैसी है उसकी क्वालिटी को जांच कर रहा है ये जो अटैच्ड ऑफिस है। By deploying water quality buoys at ten metre water depth in coastal waters. तो दस मीटर की गहराई पे वाटर बॉयज़ लगाए गए हैं। ये लड़के नहीं है, बॉय का मतलब होता है ये कि एक इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ये जो वहाँ पे लगाए जाते हैं, ये जो पानी का जो क्वालिटी है उसके बारे में बताएंगे। The collected data is shared with the state pollution control boards. तो जो राज्य के पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स हैं उनके साथ डेटा शेयर किया जाएगा। आप ये बताएंगे पश्चिम से लेके पूर्व तक, वेस्ट से लेके ईस्ट तक बताएंगे कौन कौन से राज्य ऐसे हैं जो समुद्र तट को लगाते हैं। पश्चिम में सबसे पहले स्टार्ट करेंगे गुजरात से और पूर्व में जाएंगे, लास्ट में वेस्ट बंगाल आता है। तो इन सभी स्टेट्स के नाम आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके लिखेंगे कि कौन कौन से राज्य ऐसे हैं जो पश्चिम से लेकर पूर्व तक कोस्टल स्टेट्स हैं, यानी कि समुद्र को छूते हैं। नेक्स्ट आता है इकोनॉमी से न्यूज़ आ रही है कि क्रेडिट और डेबिट कार्ड ट्रांजैक्शंस के लिए टोकनाइजेशन लाने की बात की जा रही थी। बहुत पहले से चल रहा है, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस से चल रहा है टोकनाइजेशन। इसमें क्या होगा कि आपका जो कार्ड की डिटेल्स हैं, जैसे कि सी वी वी नंबर होता है या एक्सपायरी डेट वगैरह होती है, वो कोई भी वेबसाइट रजिस्टर नहीं कर पाएगी, उसकी जगह एक टोकन रजिस्टर होगा, तो आपकी कार्ड की डिटेल्स सारी सेफ रहेंगी। तो फ्रॉम सैटरडे यानी कि एक OCTOBER से जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का card on file tokenization norms हैं वो शुरू हो जाएगा या शुरू हो गया है, which aim at improved safety and security of card transactions. तो कार्ड ट्रांजैक्शंस की सेफ्टी को बेहतरी बनाने के लिए ये किया जा रहा है। Now for any purchases done online, यानी अब आप कोई भी खरीदारी ऑनलाइन अगर करते हैं, मोबाइल ऐप से करते हैं, मर्चेंट के पास जाके करते हैं, पेमेंट एग्रीगेट करते हैं, पेमेंट गेटवे से करते हैं, आपको जो आपकी क्रूशियल इन्फॉर्मेशन है वहाँ पे वो सेव नहीं करनी पड़ेगी। जैसे डेबिट कार्ड की जो डिटेल्स हैं, जैसे कि तीन डिजिट का सी वी वी नंबर होता है, एक्सपायरी डेट होती है, या आपको कुछ भी सेव करने की ज़रूरत नहीं है। बात आती है कि टोकनाइजेशन होता क्या है। तो tokenization refers to the replacement of actual card details, यानी टोकनाइजेशन का मतलब ये है कि जो एक्चुअली में कार्ड की डिटेल्स हैं वो आपने क्या कर दी, रिप्लेस कर दी, उसको नहीं डाल रहे हैं, उसकी जगह कुछ और टेम्प्रेरी टोकन डाल रहे हैं with a unique alternate code called the token, यानी कि ऑल्टरनेट कोड है, यानी कि एक अद्वितीय, हम कहें एक वैकल्पिक कोड है और उसको हम टोकन बोल रहे हैं। Which shall be unique for a combination of card. तो एक कार्ड के लिए वो यूनिक रहेगा। Token requester from the customer for tokenization of a card and the device. तो किस तरह से इंडिया टोकनाइजेशन कर रहा है, तो सितंबर 2021 में अगर हम देखें तो आरबीआई ने प्रोहिबिट कर दिया था मर्चेंट्स को कि भाई आप कस्टमर के कार्ड की जो डिटेल्स हैं उसको सेव नहीं करेंगे 1 जनवरी 2022 से। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है इन्वायरमेंट इकोलॉजी से कि किस तरह से जो आर्कटिक की आइस है, तो जो आर्कटिक की आइस बहुत तेज़ी से पिघल रही है, इस वजह से वहाँ पे जो ओशन है, वहाँ पे जो महासागर है वो एसिडिक होता जा रहा है और उसके वजह से जो वहाँ पे ज़िंदगी है, मरीन लाइफ है, उसकी ज़िंदगी को ख़तरे में आ गई है वो, यानी कि लाइफ वहाँ पे थ्रेटन हो रही है। तो chemistry of the western region of the Arctic Ocean is changing reported by researchers after discovering acidity level. तो वहाँ पे जो एसिड का लेवल है वो बढ़ता जा रहा है, 3 से 4 गुना तेज़ी से बढ़ रहा है, क्योंकि और जगह के ओशन वाटर्स के मुकाबले, क्योंकि वहाँ पर जो बर्फ़ है वो बहुत तेज़ी से पिघल रही है। साइंटिस्ट ने ये कहा है कि 2050 तक Arctic sea ice in the region will no longer survive the increasingly warm summers. तो क्योंकि धीरे धीरे जो गर्मियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा गर्माहट होती जा रही है, उनमें बहुत ज़्यादा गर्मी होती जा रही है, तो 2050 तक आते आते ऐसा होगा कि आर्कटिक पे, उस रीजन में आर्कटिक के बर्फ़ बचेगी नहीं। As a result oceans chemistry will grow more acidic, और इससे क्या होगा, ओशन की जो केमिस्ट्री है वो और ज़्यादा एसिडिक होती चली जाएगी और ज़्यादा अम्लीय होती चली जाएगी, क्रिएटिंग लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम्स, यानी कि ज़िंदगी के ऊपर अब आप देखेंगे कि इतनी दिक्कत आ जाएगी for the diverse population of sea creatures. तो जो समुद्र में रहने वाले जीव जंतु हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कतें आएंगी। Plants and other living things that depend on a healthy ocean. तो जैसे क्रैब्स की एग्जांपल लें तो crabs for example live in a crusty shell built from the calcium carbonate prevalent in ocean waters. तो क्रैब्स तो उन शेल में रहते हैं जो कैल्शियम कार्बोनेट से बनता है, यानी कि C A C A C O three. तो कैल्शियम कार्बोनेट क्या है, C A C O three, इससे बनता है जो कि ओशन वाटर में मिलता है आराम से। पोलर बियर्स जो है वो हेल्दी फिश पॉपुलेशन पर डिपेंड रहते हैं खाने के लिए, फिशेस के लिए, सी बर्ड्स, फिश और सी बर्ड्स जो हैं वो प्लैंकटन पे और प्लांट्स पे रहते हैं, और सी फूड एक की एलिमेंट है कई सारे इंसानों की डाइट का, क्योंकि बहुत सारे जो कोस्टल स्टेट्स पर रहने वाले लोग हैं वो सी फूड पर ही हैविली डिपेंडेंट रहते हैं। सी वाटर, देखिए ये सवाल पूछा जा सकता है आपसे कि सी वाटर नॉर्मली एल्कलाइन होता है, जिसकी पीएच वैल्यू क्या होती है 8.1, यानी कि क्या सी वाटर एसिडिक होता है या बेसिक होता है? तो समुद्र का पानी बेसिक होता है, एसिडिक बिल्कुल नहीं होता, पहली बात तो। यानी कि 7 से ऊपर है मात्र, जब 7 से ऊपर मात्रा है तो यानी कि हम 8.1 को कहेंगे कि ये बेसिक नेचर का है। तो अगर ये क्षारीय नेचर का है, बेसिक नेचर का है, अब धीरे धीरे क्योंकि बर्फ़ पिघल रही है तो ये एसिडिक की तरफ जा रहा है, यानी 8.1 से कम होते होते 7 पर आ जाएगा और 7 से कम होते होते फिर 0 की तरफ जाएगा, तो ये एसिडिक होना शुरू हो जाएगा। तो अब आप देखिए कि अगर आपसे पूछा जाए कि समुद्र के पानी का पीएच कितना होता है तो आप 8.1 पे टिक लगाएंगे। नेक्स्ट आता है लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर को इंडियन एयरफोर्स में लगा दिया गया है, इंडक्ट कर दिया गया है, शामिल किया गया है। तो इंडिजिनस यानी कि जो स्वदेशी बना है light combat helicopter LCH, capable of destroying enemy air defence, तो दुश्मन का जो एयर डिफेंस है उसको डिस्ट्रॉय करने में कैपेबल है, कंडक्टिंग काउंटर इंसर्जेंसी स्ट्राइक्स और, और भी ज़्यादा वो काम कर सकता है। उसको इंडियन एयरफोर्स के जोधपुर एयरबेस पे उसको इंडक्ट किया गया है। हेलीकॉप्टर का नाम प्रचंड रखा गया है। ये ओनली अटैक हेलीकॉप्टर है दुनिया में, ऐसा ये एलसीएच के बनाने वालों का कहना है, जो लैंड भी कर सकता है और टेक ऑफ भी कर सकता है 5000 मीटर की हाइट पे। यानी कि इसको इस तरह से बनाया गया है कि ये लेह लद्दाख में भी काम कर सकता है with a considerable load of weapons and fuel, meeting the specific requirements laid out by the Indian arm forces. तो इंडियन आर्म फोर्सेज ने, जो भारत की सेनाएं हैं, उन्होंने यही कहा था कि भाई हमें ऐसा हेलीकॉप्टर चाहिए जो इतनी हाइट पे 5000 मीटर की हाइट पर लैंड भी कर सके और टेक ऑफ भी कर सके, जिससे तो भी हमारी रिक्वायरमेंट्स पूरी होगी। बाकी तो ऐसे बहुत सारे हेलीकॉप्टर्स घूम ही रहे हैं। तो जेनेसिस अगर हम देखें तो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर क्यों बनाया गया, तो 99 के कारगिल वॉर में ये ज़रूरत पड़ी कि भाई हमारे पास एक होम ग्रोन यानी घर के द्वारा बनाया गया, हमारे घर में ही बनाया गया एक लाइट वेट असॉल्ट हेलीकॉप्टर होना चाहिए जो प्रिसीजन स्ट्राइक कर सके भारत के बैटल फील्ड सिनेरियोज में। दिस मेंट अ क्राफ्ट, यानी कि जो हेलीकॉप्टर है that could operate in very hot deserts, Thar desert जैसे एरियाज में भी वो ऑपरेट कर सके, और very cold high altitude region में जैसे कि लेह लद्दाख का जो रीजन है वहाँ पर भी वो ऑपरेट कर सके। तो ऐसा एक हेलीकॉप्टर हमें चाहिए। डेवलपमेंट अगर हम देखें तो ये अपने आप में एक ट्विन इंजन है, यानी कि दो इंजन है इसमें। कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है, 5.8 टन की क्लास का है, यानी कि इस, इसलिए इसको लाइट कहा जा रहा है। इसमें एक नैरो फ्यूजलाज है, एक टेंडम होता है, यानी कि एक के पीछे एक लोग बैठते हैं पायलट के लिए और को पायलट के लिए। Co pilot is also the weapon system operator, यानी कि जो वेपन सिस्टम है जो उसको ऑपरेट करता है वो पीछे बैठे वाला जो पायलट है, को पायलट है, वो उसको ऑपरेट करता है। LCH inherits many features of the advanced light helicopter, it mainly differs in tandem cockpit configuration. वैसे तो लगभग लगभग जो एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर है उसी से, उसी के साथ साथ मिलता है ये लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर भी, लेकिन डिफरेंस कितना है? डिफरेंस ये है कि इसमें जो दो पायलट्स बैठते हैं वो एक के पीछे एक बैठते हैं, मेकिंग इट स्लीकर, इसके वजह से थोड़ा पतला हो गया है। It also has many more state of art system that make it a dedicated attack helicopter. तो कई सारे फीचर्स इसके अंदर। तो क्या फीचर्स है, सिग्निफिकेंस अगर हम देखें तो इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है 5.8 टन, मैक्सिमम स्पीड है 268 किलोमीटर पर आवर, रेंज है 550 किलोमीटर एक बार में फ्यूल भर के जा सकता है, 3 घंटे का इंड्योरेंस है, डेंसिटी जो एल्टीट्यूड है ये साढ़े छः किलोमीटर ऊपर तक उठ सकता है। हेलीकॉप्टर में रेडार एब्जॉर्बिंग मटेरियल है, फिर प्रेशराइज्ड कैबिन है जिसकी वजह से प्रोटेक्शन मिलेगी न्यूक्लियर अटैक से, बायोलॉजिकल अटैक से और केमिकल अटैक। कोई भी अगर अटैक होते हैं किसी रीजन में और वहाँ से ही हेलीकॉप्टर निकलता है तो इन हर चीज़ों से इसको प्रोटेक्शन मिलेगी जो अंदर बैठे हुए लोग हैं। नोबेल प्राइजेज़ की अगर हम बात करें तो नोबेल प्राइज़ जो मिलता है वो बहुत सारे फील्ड्स में मिलता है, छः फील्ड्स करीब हैं जिनमें नोबेल प्राइज़ मिलता है। तो देखते हैं, तो प्राइजेज़ इन मेडिसिन, एक तो मेडिसिन में मिलता है, फिजियोलॉजी भी बोलते हैं इसको, फिजिक्स में मिलता है, भौतिकी में, चिकित्सा में मिलता ही है, भौतिकी में मिलता है, केमिस्ट्री में यानी कि रसायन विज्ञान में, लिटरेचर में यानी कि साहित्य में, और पीस में यानी कि शांति में। तो ये इस्टेब्लिश किया गया था एक अल्फ्रेड नोबेल की विल पे। उनकी एक विल थी अल्फ्रेड नोबेल की। अल्फ्रेड नोबेल वो पर्सन थे जिन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। एक वेल्दी, बहुत ही रईस, एक स्वीडिश इंडस्ट्रियलिस्ट थे और इन्वेंटर थे डायनामाइट के। अवार्ड्स को सबसे पहले 1901 में दिया गया नोबेल्स की डेथ के बाद। नोबेल की डेथ हो गई थी 1896 में। 1896 में जब उनकी डेथ हुई, उन, उन्होंने अपनी विल में कहा था कि मेरे नाम पर एक अवार्ड होना चाहिए, तो उसी को बनाया गया और 1901 से ये अवार्ड देने शुरू कर दिए गए, जो दुनिया के आज के सबसे प्रेस्टीजियस इनामों में से एक है। Each prize is worth 10 million kronor, जो स्वीडन की ये करेंसी है क्रोनोर, तो 10 मिलियन क्रोनोर यानी कि 9 लाख डॉलर इसमें दिए जाते हैं। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने पैसे हैं ये। And will be handed out. अगर आपको भारतीय रुपए में देखना है तो इस टाइम पे 9 लाख को 83 से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि 82 83 के आसपास ही भारत की जो करेंसी है वो चल रही है। एक डॉलर बयासी, बयासी तिरासी रुपये का हो रखा है। And will be handed out इधर डिप्लोमा, एक डिप्लोमा मिलता है, गोल्ड मेडल मिलता है, 10 दिसंबर को मिलता है हमेशा, क्योंकि 10 दिसंबर की जो डेट है वो नोबेल की डेथ की डेट है, यानी कि नोबेल जो अल्फ्रेड नोबेल थे उसी दिन उनका देहांत उसी दिन हुआ था 1896 में। इकोनॉमिक्स अवार्ड भी मिलता है। इकोनॉमिक्स का जो अवार्ड है ये नोबेल की विल में नहीं था, बाद में इंट्रोड्यूस किया गया। Economics award officially known as the Bank of Sweden prize in economic sciences in memory of Alfred Nobel. वो नोबेल ने क्रिएट नहीं किया था, लेकिन स्वीडन के सेंट्रल बैंक ने इसको 1968 में किया। देखिए इसकी, इसका कारण क्या था, जिस टाइम पे अल्फ्रेड नोबेल थे उस टाइम पे इकोनॉमिक्स एज अ सब्जेक्ट पढ़ाया ही नहीं जाता था, यानी कि बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक्स एज अ सब्जेक्ट का प्रिवलेंस, प्रिवलेंस नहीं था। लेकिन बाद में जब 1900 में, 1920, 1930 में जब ग्रेट डिप्रेशन आया और महामंदी आई पूरे विश्व में, उसके बाद से जो नए-नए लोग थे, इकोनॉमिस्ट थे, वो आने शुरू हो गए और उन्होंने ये पता करना शुरू किया कि भाई ऐसा हुआ क्यों, यानी ऐसा क्यों हो रहा है कि ये जो विश्व है उसके अंदर महामंदी आई है, पैसे को लेके क्या दिक्कत आई है। तो उससे पहले इकोनॉमिक्स को एज अ सब्जेक्ट कभी अगर हम कहें तो बहुत ज़्यादा सीरियसली लिया ही नहीं गया, लेकिन उसके बाद से लिया जाने लगा और इसीलिए फिर 1968 में ही इकोनॉमिक्स का जो नोबेल प्राइज़ था इसको भी इंट्रोड्यूस किया गया।
1901 से लेके 2021 तक अगर हम बात करें तो नोबेल प्राइजेज और जो प्राइज़ है इकोनॉमिक साइंसेज में वो 609 बार दिए जा चुके हैं। नोबेल स्टैट्यूट्स प्रोहिबिट करता है जज को कि आप 50 साल तक डिस्कस नहीं करेंगे। अब देखिए सिंपल सी बात है कि अगर नोबेल प्राइज़ किसी एक पर्सन को मिल रहा है और मैं जज हूँ जिसने कहा है कि इसको नोबेल प्राइज़ दे दो, तो मैं अगले 50 सालों तक ये डिस्कस नहीं करूँगा कि हमने उसको क्यों दिया। यानी 50 साल तक उम्मीद करते हैं जो जज होंगे वो खुद 50-60 साल के होंगे, और 50 साल का मतलब है कि वो 100-110 साल के हो जाएंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है। कहने का मतलब ये है कि ये चाहते ही नहीं है कि ये इस बात की ट्रांसपेरेंसी आए कि किसको नोबेल प्राइज़ मिल रहा है तो वो उसको क्यों मिल रहा है। So it is probably going to be a while before we know for sure how judges made their picks for 2022 and who was on their shortlist. कि 2022 में अगर किस किस को मिल रहा है तो वो क्यों मिल रहा है उनको, या किस किस को मिल रहा है, तो वो 50 सालों तक उसको डिस्कस नहीं कर सकते। Nobel Peace Prize is presented in Norway. तो नोबेल पीस प्राइज तो नॉर्वे में दिया जाता है, बाकी सभी अवार्ड्स स्वीडन में दिए जाते हैं। तो अल्फ्रेड नोबेल ही ऐसे चाहते थे, अल्फ्रेड नोबेल का चाहना यही था क्योंकि पीस प्राइज़ तो उनके टाइम पे स्टार्ट हुआ था, तो नोबेल प्राइज़ अल्फ्रेड नोबेल ही चाहते थे कि नोबेल का जो पीस प्राइज़ है वो तो दिया जाना चाहिए नॉर्वे के द्वारा और बाकी सभी प्राइज़ दिए जाने चाहिए स्वीडन के द्वारा। उसके एग्जैक्ट रीजंस क्या थे वो तो अनक्लियर हैं, लेकिन ये देखें अगर but during his life time Sweden and Norway were joined in a union जिसको 1905 में डिसॉल्व कर दिया गया। अब देखिए ये कह, ये कहा जा सकता है क्योंकि जिस टाइम पे अल्फ्रेड नोबेल जिंदा थे उस टाइम पे नॉर्वे और स्वीडन एक साथ थे, उनके बीच में एक यूनियन बना हुआ था। तो हम ये कह सकते हैं कि बाद में 1905 में नॉर्वे का और स्वीडन का जो यूनियन था वो टूटा था, तो क्योंकि अपने समय पे तो उन्होंने ये देखा था कि भाई नॉर्वे स्वीडन एक साथ है, तो वो यही चाहेंगे कि ये दोनों जो हैं, अ, क्या रहें, ये दोनों एक साथ रहें और एक प्राइज़ नॉर्वे दे, एक प्राइज़ स्वीडन दे। Sometime relations have been tense between the Nobel Foundation in Stockholm, which manages the prize money, and the fiercely independent Peace Prize Committee in Oslo. कभी-कभी ऐसा होता है कि स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है और नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है, तो स्टॉकहोम यानी कि स्वीडन और नॉर्वे के बीच में प्राइज़ की मनी को लेके, प्राइज़ को लेके तनातनी भी हो जाती है कि भाई दोनों के बीच में कभी-कभी असमंजस में भी स्थिति पड़ जाती है। Prelims के लिए कुछ फैक्ट देखें तो श्री नरेंद्र मोदी जो कि भारत के राष्ट्र-, प्रधानमंत्री हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने फाउंडेशन स्टोन डाला है हेडक्वार्टर्स का building of the International Financial Services Centre Authority IFSCA का गिफ्ट सिटी गांधीनगर में। और उन्होंने साथ ही साथ इंडिया का इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज, जो भारत का पहला इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज है, उसको भी लॉन्च किया है गिफ्ट आईएफएससी में, जो गिफ्ट सिटी है गुजरात के अंदर। He also launch the NSE यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का जो आईएफएससी और सिंगापुर एक्सचेंज का जो कनेक्ट है उसको भी उन्होंने क्या किया है, लॉन्च किया है। तो गाइस इसी के साथ आज के CURRENT AFFAIRS कंप्लीट होते हैं। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.